नमस्कार, सत श्री अकाल, वणक्कम। मैं आपका भाई विवान स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel the Adhiraj classes पे। और गाइज ये है हमारी फिजिक्स की थर्ड क्लास है ये हमारी। इससे पहले अभी तक हम Motion, ठीक है, types of motion ये कवर कर चुके हैं और किस किस तरीके से इसमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो भी हम लोग कवर कर चुके हैं। तो किसी ने अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो उसे देख लेना, ठीक है। साथ के साथ अभी तक हमने जितना कवर किया है फिजिक्स में, ये मेरा WhatsApp नंबर है 9871814592। किसी को भी अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो अपना नाम लिख के मैसेज कर देना, मैं उसको सेंड कर दूंगा, ठीक है। मैसेज कर देना मेरे को। चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज की क्लास जो हम सीखेंगे वो हम थोड़ा सा कंपेयर करके सीखेंगे, आपको सीखने में आसानी रहेगी, क्योंकि जैसे आप डिस्टेंस को जानते हैं, डिस्प्लेसमेंट आपके लिए नया शब्द है, तो कंपेयर करके सीखेंगे, सीखना बहुत आसान रहेगा। डिस्प्लेसमेंट को हम कहते हैं विस्थापन, और क्वेश्चन जो बनेगा वो यहां से बन सकता है, ठीक है, विस्थापन कहते हैं इसको। और अगर हम बात करें कि ये डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में डिफरेंस क्या है, तो डिस्प्लेसमेंट होता है डिस्टेंस विद डायरेक्शन। मान लीजिए मैंने कहा कि आपने 10 किलोमीटर वॉक की, अब 10 किलोमीटर मान लीजिए आप यहाँ गए, यहाँ गए, यहाँ गए, यहाँ गए, मुझे तो नहीं पता आप कहाँ गए, लेकिन मैंने कहा कि आप 10 किलोमीटर ईस्ट में गए, तो ये क्या है, ये हो गई आपका डिस्प्लेसमेंट हुआ। और जानते हैं कि डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। मान लीजिए आप पॉइंट ए पे हैं, ठीक है, और आप पॉइंट बी तक गए और इसके बीच में जो डिस्टेंस है वो है आपका 10 किलोमीटर, ठीक है। तो अब बी पे जाने के बाद आप फिर वापस आ गए, 5 किलोमीटर आप वापस आ गए, ठीक है, आप पॉइंट सी पे आ गए, 5 किलोमीटर आप वापस आए, तो डिस्टेंस कितना हुआ? साथ के साथ आप कमेंट बॉक्स में आंसर भी दे सकते हैं। 10 इधर गए, बी तक गए, फिर सी पॉइंट पे आ गए, 10 प्लस 5 कितना हो गया, 15 किलोमीटर आपका डिस्टेंस हो गया। लेकिन अगर मैं डिस्प्लेसमेंट की बात करूं, डिस्प्लेसमेंट को हम डिनोट करते हैं एस से, स्मॉल एस। आपका जो फाइनल पोजीशन है, आप सी पे हैं, और आपकी जो इनिशियल पोजीशन है उसका बीच का जो डिफरेंस है उसको हम कहेंगे डिस्प्लेसमेंट। तो अब देख लो ये कितना बचा, ये बचा 5 किलोमीटर, तो ये 5 किलोमीटर ही आपका डिस्प्लेसमेंट हुआ। समझ में आया? डिस्प्लेसमेंट होता है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। अब ये क्या चीज है, मान लो आप पॉइंट ए पे हो, ठीक है, आप ऐसे गए, ऐसे गए, ऐसे गए, फिर आप घूम के फिर ऐसे आए, पॉइंट बी तक आप इस तरीके से आए, ठीक है, आपने बहुत ज़्यादा डिस्टेंस कवर किया। लेकिन जो डिस्प्लेसमेंट होगा, S for displacement, small S, ये होगा आपका पॉइंट ए से पॉइंट बी तक का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, इसको हम कहेंगे डिस्प्लेसमेंट। हिंदी में वाले ध्यान रखना, विस्थापन कहेंगे इसको। एक बार हिंदी में देख लेते हैं। किसी वस्तु द्वारा अपनी प्रारंभिक स्थिति व अंतिम स्थिति के मध्य की सबसे कम दूरी, क्या कह रहे हैं, सबसे कम दूरी वाले पथ की लंबाई को विस्थापन कहते हैं, ठीक है।
अब ये या तो डिस्टेंस के बराबर हो सकता है या डिस्टेंस से कम होगा। डिस्प्लेसमेंट या तो कम होगा या डिस्टेंस के बराबर होगा। कई बार एग्जाम्स में पूछ लेते हैं। और ये सिंबल बनाता है, मान लीजिए ये डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये हो गया डिस्टेंस। तो डिस्प्लेसमेंट या तो कम होगा डिस्टेंस से या फिर बराबर होगा। कैसे बराबर होगा? पॉइंट ए से पॉइंट बी तक, कोई ए से बी तक गया तो ये डिस्टेंस हो गया, और यही डिस्प्लेसमेंट भी हो सकता है। तो या तो ये बराबर हो सकता है या फिर इसके, इससे कम होगा। मान लीजिए कोई ऐसे घूम के गया पॉइंट ए से पॉइंट बी तक, ठीक है, ये एक्चुअल में डिस्टेंस है टेन किलोमीटर, ये फिफ्टीन किलोमीटर घूम के गया, तो ये जो ये तो फिफ्टीन किलोमीटर डिस्टेंस है और टेन किलोमीटर डिस्प्लेसमेंट है, क्योंकि ये सबसे कम है। तो इस स्थिति में डिस्प्लेसमेंट या तो कम होगा या फिर इसके बराबर हो सकता है। ठीक है जी। अब एक क्वेश्चन आपको मेरी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा। कोई आदमी ए से लेके बी तक गया तीन किलोमीटर ईस्ट में, फिर वो नॉर्थ में गया फोर किलोमीटर, तो उसका डिस्प्लेसमेंट बताओ क्या होगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम लगा देंगे। पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, हाइपोटेनस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर लगा दो, थ्री स्क्वायर प्लस फोर स्क्वायर, ठीक है, ये इसके उसमें आ जाएगा, तो नाइन प्लस सिक्सटीन ये हो गया ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का अंडर रूट क्या होगा फाइव, यानी ये डिस्टेंस क्या है फाइव मीटर। ये इसका ए से लेके सी तक का, क्योंकि यही इसकी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है, क्या हो गया फाइव मीटर हो गया इसका डिस्प्लेसमेंट। और अगर ये पूछता डिस्टेंस तो क्या होता, डिस्टेंस होता जी आपका थ्री प्लस फोर, ये हो गया जी सेवन मीटर। समझ में आ गया? आगे चलें, चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलो जी एक क्वेश्चन है आपके लिए। Rahul completes one round of circular park with radius 50 metre in 4 minute, find the displacement covered in 8 metre. एक सर्कुलर पार्क है कुछ इस तरीके से, ठीक है, राहुल कहीं यहां पे खड़ा है, वो चार मिनट में इसको पूरा कंप्लीट कर लेगा और जो पार्क की रेडियस है वो है आपकी 50 मीटर। आपको बताना है ये चार मिनट में कंप्लीट करेगा, ठीक है, तो आपको बताना है आठ मिनट में ये कितनी दूरी तय करे, कितनी दूरी नहीं सॉरी कितना विस्थापन होगा, डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहा है। देखिए चार मिनट में घूम के वापस यहीं पे आ जाएगा, आठ मिनट में दूसरा चक्कर कंप्लीट कर लेगा। पाई की वैल्यू जो आपको यूज करनी है वो है यहाँ पे थ्री पॉइंट वन फोर। जल्दी से आंसर बताना मुझे, और अगर आपने इसका आंसर बता दिया मैं समझ जाऊंगा कि आपको डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बीच में डिफरेंस पता चल गया।
बहुत सारे बच्चों ने तो टू पाई आर लगाना भी चालू कर दिया होगा, जो इसका सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला है। भाई यहाँ पे वो यूज़ नहीं करना है। देखो पॉइंट ए, यहाँ पॉइंट ए मान लेते हैं इसको, ये घूम के गया यहीं पे आ गया, फिर से घूम के गया फिर यहीं पे आ गया, तो उसकी फाइनल पोजीशन क्या है, यही है, और इनिशियल पोजीशन क्या है, यही है। तो दोनों को माइनस करो या कुछ भी करो तो रिजल्ट क्या होगा, जीरो। डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, जीरो। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, जीरो। और अगर वो डिस्टेंस पूछता तब हम लगाते भाई फॉर्मूला, अभी हमें जरूरत ही नहीं है। समझ में आ गया? नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो भाई नेक्स्ट भी आपके लिए क्वेश्चन है। When person moves in a coordinate system from A to B to C, यानी एक व्यक्ति है वो पहले ए से बी पे जाता है पॉइंट पे, बी से फिर सी पे जाता है, वो कहाँ ही भी जाए हमें तो देखना है फाइनल पोजीशन और लास्ट पोजीशन। फाइनल पोजीशन क्या है उसकी, एट सिक्स, और इनिशियल पोजीशन क्या है, यानी पहले जो उसकी प्रारंभिक स्थिति थी वो है जीरो जीरो। ठीक है, आपको पता है कि ये आपका एक्स एक्सिस होता है, ये आपका वाई एक्सिस का मान होता है। तो हमसे पूछा जी इसने विस्थापन कितना होगा, भाई बता देते हैं विस्थापन कितना होगा। वही जो आपने फॉर्मूला यूज़ किया था उसको यूज़ कर दो, हाइपोटेनस का स्क्वायर, बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, एट का स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर और आपका सिक्स का थर्टी सिक्स, इसका अंडर रूट हंड्रेड, हंड्रेड का अंडर रूट कितना आ गया टेन, तो आंसर क्या हो गया टेन यूनिट। ठीक है जी, समझ में आ गया आप सभी को। चलो आगे चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए मैंने आपसे अभी कहा कि जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो क्या होता है, इसमें डायरेक्शन इंक्लूड होती है। ठीक है, और ये क्या है, ये एक तरह से एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसको हम कहते हैं सदिश राशि। ठीक है, मैंने कहा कि आप टेन किलोमीटर चले तो ये एक डिस्टेंस है, लेकिन मैंने कहा आपसे टेन किलोमीटर आप ईस्ट में गए या वेस्ट में गए तो ये क्या है, ये एक तरह से एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसको हम कहते हैं सदिश राशि, यानी इसमें दिशा इंक्लूड होती है। और स्केलर क्वांटिटी क्या होती है, उसमें कोई दिशा नहीं होती, सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, यानी सिर्फ मान दिया होता है। वेक्टर क्वांटिटी में क्या होगा, वेक्टर क्वांटिटी में डायरेक्शन भी होगी और मैग्नीट्यूड भी होगा। ठीक है, अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं। स्केलर क्वांटिटी सिर्फ मैग्नीट्यूड, जैसे मान लीजिए दूरी है, चाल है, द्रव्यमान है, समय, कार्य, ऊर्जा। ठीक है, इनसे आपको सिर्फ इनकी वैल्यू पता चलती है। लेकिन जो वेक्टर क्वांटिटी होती हैं, सदिश राशियां होती हैं, जैसे कि डिस्प्लेसमेंट, वेग, त्वरण, बल, ठीक है, रेखीय संवेग, बल, ये सब क्या है, ये वेक्टर क्वांटिटी है। इंग्लिश वाले यहाँ पे देख लेना। स्केलर क्वांटिटी में क्या क्या आएगा, distance, speed, time, mass, energy, सिर्फ इसमें यूनिट दी होगी, मान दिया होगा। लेकिन वेक्टर क्वांटिटी में ये आपको दिशा भी बताएगा। ठीक है, तो इसके एग्जाम्पल क्या क्या है, डिस्प्लेसमेंट, Velocity, एक्सेलरेशन। हमें इन तीनों को पढ़ना है सबसे ज़्यादा। ठीक है, आपको समझाने के लिए था। अब अपने आगे चलते हैं।
नेक्स्ट है जी आपका स्पीड वर्सेस Velocity. अब देखो सेम वही चीज, Velocity क्या है, एक तरह एक कौन सी यूनिट है, स्केलर यूनिट या फिर वेक्टर यूनिट, जल्दी से बता दो। स्पीड जो है वो आपकी स्केलर यूनिट है और Velocity आपकी वेक्टर यूनिट है। इसे हम स्मॉल we से रिप्रेजेंट करते हैं। स्पीड के लिए हम क्या कह सकते हैं, स्पीड 20 मीटर पर सेकंड है, लेकिन जब हम Velocity की बात करेंगे तो हम कहेंगे जो स्पीड जो होगी उसमें डायरेक्शन भी इंक्लूड होगी, जैसे 20 मीटर पर सेकंड एट 15 डिग्री साउथ, ठीक है। ये एक तरह एक वेक्टर क्वांटिटी है ये, और स्पीड क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है। इसका जो सूत्र होता है, वेग का सूत्र क्या होता है, वेग होता है विस्थापन बटे में समय, यानी कि डिस्प्लेसमेंट बटे में टाइम, डिस्प्लेसमेंट बटे में टाइम, याद रखना। स्पीड का फॉर्मूला क्या होता था, दूरी बटे में समय। तो बस यहाँ पे चेंज हो गया, समय सेम है, बस दूरी की जगह क्या आ गया, डिस्प्लेसमेंट आ गया। इसीलिए मैंने कहा था कंपेयर करके पढ़ाऊंगा, पढ़ना बहुत आसान हो जाएगा। और इसका जो मात्रक होता है वो होता है आपका मीटर प्रति सेकंड, हमेशा याद रखना मीटर पर सेकंड होगा इसका मात्रक, ठीक है जी। समझ में आ गया, स्पीड Velocity बता दिया, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस बता दिया। आगे चलें, चलो भाई आगे चलते हैं। चलो जी एक क्वेश्चन आपके लिए, जैसे जैसे पढ़ा रहा हूँ आपको रिवाइज भी करा रहा हूँ, क्वेश्चन से आपको बहुत अच्छा लगता है रिवाइज करना, तो उसी से करा रहा हूँ आपको। A person walk 4 metre east in 1 second, मान लीजिए एक पर्सन यहाँ पे वो 4 मीटर चलता है 1 सेकेंड में, ठीक है। Then walks 3 metre north in 1 second, फिर वो क्या करता है, 3 मीटर चलता है, कितना, 1 सेकेंड में। 1 सेकेंड यहाँ पे, 1 सेकेंड यहाँ पे, टोटल जो टाइम है वो हो गया 2 सेकेंड। अब हमसे क्या पूछा है, डिटरमाइन द एवरेज Velocity, हमें एवरेज Velocity बतानी है, तो वही एवरेज स्पीड बतानी है हमें, स्पीड या Velocity ये मान के चलिए आप, Velocity और स्पीड एक ही है, बस उसमें डायरेक्शन इंक्लूड होती है। डायरेक्शन हमने देख ली। अब यहाँ पे हमें डिस्प्लेसमेंट को चेक करना होगा, क्योंकि इसका जो Velocity हम कैसे चेक करते हैं, डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम। तो ये है उसकी फर्स्ट पोजीशन और ये है उसकी लास्ट पोजीशन, ए बी है उसकी लास्ट पोजीशन। तो अभी हमने इस तरह का क्वेश्चन अभी किया था, तो डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे निकल के कितना आएगा, हम अपना वही पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, 5 मीटर आएगा। तो ये डिस्प्लेसमेंट आ गया हमारा 5। टाइम कितना है हमारा, 1 सेकेंड और 1 सेकेंड, टोटल 2 सेकेंड, ठीक है। तो 5.2 आंसर आ गया 2.5 मीटर पर सेकेंड। क्या हो गया, सी। समझ में आ गया? अपने आप भी करके देखना।
चलो जी, लास्ट है हमारा एक्सेलरेशन, ठीक है। इससे हमारे जो फिजिक्स के जो मोस्टली कॉन्सेप्ट है कवर हो जाएंगे। इसको हम कहते हैं त्वरण, और ये क्या होता है, किसी वस्तु के वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं, rate of change in Velocity, ठीक है। अब लोग एक्सेलरेशन को समझते हैं कि यानी कि स्पीड का सिर्फ बढ़ना, स्पीड समझते हैं कि स्पीड अगर बढ़ रही है तो एक्सेलरेशन हो रहा है। पेपर में क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा जाता है कि मान लीजिए किसी वस्तु की जो स्पीड है वो बढ़ रही है तो क्या एक्सेलरेशन होगा, लोग कहेंगे यस। किसी वस्तु की स्पीड जो है वो कम हो रही है, क्या एक्सेलरेशन होगा, लोग कहेंगे नो, नहीं, ये गलत है। उसने कहा है किसी वस्तु के वेग में परिवर्तन यानी Velocity चेंज होनी चाहिए। अब ये कब कब एक्सेलरेशन होता है आपको ये याद रखना है। <clears throat> देखिए, या तो किसी की स्पीड अगर बढ़े, स्पीड अगर बढ़ती है तो एक्सेलरेशन इंक्लूड है वहां पे। अगर स्पीड कम होती है, ठीक है, तो भी वहां पर एक्सेलरेशन होगा। भाई इस, स्पीड कम हो रही है तो एक्सेलरेशन कम हो जाएगा। या फिर अगर उसकी डायरेक्शन चेंज होती है तो भी आपका एक्सेलरेशन वहां पर इंक्लूड होगा। ये तीनों चीज याद रखना, मैंने यहाँ पे आपको पिक्चर की फॉर्म में दिखाई है कि I am accelerating because I am speeding up, मेरी स्पीड बढ़ रही है। I am accelerating because I am slowing down, मेरी स्पीड कम हो रही है। I am accelerating because I am changing the direction, जब भी डायरेक्शन चेंज होगी वहां पर एक्सेलरेशन होगा, ठीक है। इसको हम डिनोट करते हैं ए से, ठीक है। और इसका एक फॉर्मूला भी है। फॉर्मूला क्या है, v माइनस यू अपॉन में t। अब ये v क्या है, v है आपकी फाइनल Velocity, u है आपकी इनिशियल Velocity। Velocity जो स्पीड, आप थोड़ा सा आपको समझने में आसानी होगी, मतलब मान के चलिए जो उसकी फाइनल स्पीड है और जो उसकी इनिशियल स्पीड है दोनों का डिफरेंस अपॉन में टाइम, ठीक है। और इसे हम क्या कहते हैं, ए से डिनोट करते हैं। एक क्वेश्चन भी कराऊंगा कि कैसे इसको सॉल्व करते हैं हम, ठीक है। साथ के साथ आप ये कुछ फॉर्मूले हैं जो अधिकतर यूज होते हैं। वैसे मुझे लगता नहीं कि आपके एग्जाम में इस लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, लेकिन फिर भी आप याद रखना, v is equal to U plus A T, S, S को हम कहते हैं displacement, U T plus one upon T A T square, और एस इज इक्वल टू ये एक फॉर्मूला। ये चार फॉर्मूले आप याद रखना, इसको मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है। ए इज मतलब क्या है, एक्सेलरेशन, v क्या है, final Velocity, u initial Velocity, t time taken, s displacement, ये मैं बता चुका हूँ। ये फॉर्मूले आप लिख के रख लेना या फिर कहीं पे आप लिख दोगे तो आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। अब एक जो अभी हमने एक्सेलरेशन करा उसका एक क्वेश्चन करते हैं।
A car starts from rest, यानी कार जो स्टार्ट होती है रेस्ट से, यानी रुकी हुई है, and achieve a speed of 54 kilometre per hour. उसकी जो स्पीड है वो 54 किलोमीटर पर आवर हो जाती है 3 सेकेंड्स में। आपको इसका एक्सेलरेशन बताना है। क्वेश्चन अभी इसी तरह से पूछा जाएगा। अभी मैंने आपको एक फॉर्मूला याद करा था, a is equal to V minus U upon में टी, कराया था। अब देखिए ये शुरू में जब चलना शुरू हुई है तो उसकी स्पीड 0 है, तो v जो है इसकी फाइनल स्पीड होगी। फाइनल स्पीड क्या है इसकी, 54 किलोमीटर पर आवर। टाइम हमें पता है, लेकिन मैंने आपको इसके साथ एक चीज़ और बताई थी कि इसको जो हम कैलकुलेट करते हैं वो मीटर पर सेकंड में ही कैलकुलेट करेंगे किसी भी चीज़ को। ये दिया है हमें यहाँ पर किलोमीटर पर आवर में, तो इसको चेंज करने के लिए आपको मैं बता दूं, जब भी किलोमीटर पर आवर को हम चेंज करेंगे मीटर पर सेकंड में, कई बार एग्जाम्स में पूछ लेता है, तो सिर्फ और सिर्फ आपको फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई करना है। याद रखना है five upon eighteen, eighteen three ज़ा फिफ्टी फोर, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, स्पीड आ गई 15 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, स्पीड आई है ये जो उसकी फाइनल स्पीड है, यानी v निकल के आ गया 15 मीटर पर सेकेंड। U क्या है, जो उसकी इनिशियल स्पीड है वो 0 है। टाइम टेकन कितना है, 3, तो 15 माइनस 0, 15 अपॉन 3, 5 मीटर पर सेकेंड। अब ये कुछ स्क्वायर सा लगाया हुआ है, इसको बता दूं कि ये कैसे आया। देखो 15 मीटर पर सेकंड उसकी ऑलरेडी स्पीड है और अपॉन में भी क्या है, 3 सेकंड है, तो मीटर पर सेकंड के नीचे पर सेकंड आ रहा है, तो क्या हो जाएगा, एस दो बार हो गया तो एस स्क्वायर हो जाएगा। तो इसका जो आंसर हो गया 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। समझ में आ गया? तो गाइज ये जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पे फिनिश होते हैं। इसके बाद हम आगे के क्लास फिनिश करेंगे, ठीक है। और दोबारा कह रहा हूँ कि अगर किसी को नोट्स चाहिए इसके जो मैंने पीडीएफ में प्रिपेयर कर लिए हैं, अगर किसी को चाहिए तो भाई व्हाट्सअप करना, उसको फ़ौरन में भेज दूंगा। नाम जरूर लिख देना क्योंकि पता नहीं चलता है कि मैंने किसको भेजा है किसको नहीं भेजा, ठीक है। चलिए, क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, और जो चैनल पे नहीं हुए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much guys.